आई अब सब लोग खुशी में हैं तो में हो आपका दोस्बाबॉर आप देखने हमारे यूट्यूब चैनल टेखनीकाल बापन तो हाँ जाम लोग बात करने बाले हैं रेड्मी का थार्ड फ्लक्षिर स्माटफ़न रेड्मी का पहले स्माटफ़न रेड्मी नोट सेवेन रेड्मी के लिए आप दीकरपी बार में जानने के लिए और आप ऐसे वीडियो कैसे लगा और कॉमेंट में ज़र सकते हैं आज जब वीडियो अच्छा लगा तो दे दी एक थमसब दे दीजिए हमारे वीडियो को तो चलिए ऐसके वीडियो शुरू करते हैं Xiaomi Company से अलग होने के बाद Redmi Company ने सबसे पहली स्मार्टफोन लाँच की है Redmi Note 7 जनुवरी 2019 में और Redmi Company की ज़्यादा तर फोकस होती है affordable smartphones जितमें high-end features मौजुद होती है कुछी हबते पहले Xiaomi की CEO Legion ने confirm किया है कि Redmi की जो upcoming smartphone है उसमें आपको Snapdragon 855 की chipset देखने को मिलेगी इसे के साथ recently Redmi Company की President Lee Weaving ने भी confirm किया है अपने official VBO post में कि Redmi Company की जो upcoming smartphone है इसमें आपको Snapdragon 855 की chipset देखने को मिलेगी लेकिन दोस्तों अभी तक यह confirm नहीं किया है कि Redmi Company की जो upcoming smartphone है जिसमें Snapdragon 855 की chipset मौजुद होगी वो कौन सी smartphone होने वाली है इसके बारे में अभी तक कोई भी information share नहीं किया गया है लेकिन दोस्तों कुछ information ऐसा expect कर रहे हैं कि जो upcoming smartphone है वो Redmi X के नाम से जानी जाएगी इसके साथ यह Redmi Company के साथ से पहली smartphone होगी जिसमें एतनी powerful processor दी गई है इसके साथ दोस्तों Xiaomi Company भी launch करने वाला है Poco F2 smartphone जो की एक successor smartphone होगी Poco F1 की जो की पिछले साल launch की गई थी इसके साथ दोस्तों Poco F1 smartphone में आपको सबसे highest Snapdragon 845 की chipset देखने को मिलेगी जब यह smartphone launch की गई थी और अब दोस्तों ऐसा कहा जा रहा है कि Poco F2 smartphone में Xiaomi add करने वाला है Snapdragon 855 की powerful chipset However दोस्तो Poco F2 Redmi Company का upcoming smartphone नहीं है क्योंकि दोस्तों जैसे कि मैंने कहा कि Redmi अब सब्रांड पंचू की है Xiaomi company की तो दोस्तों ऐसे में जो Poco F2 smartphone है यह Xiaomi company का under launch होने वाली है ना कि Redmi company का under launch होगी इसी के साथ दोस्तों Redmi Note 7 की upgraded version Redmi Note 7 Pro भी launch होने वाली है इसी मन्त जो कि Spring Festival के बाद launch होने वाली है इसी के साथ दोस्तों यह भी confirm हो गया है कि Redmi Note 7 Pro में आपको 48MP की camera देखने को मिलेगी जिसमें Sony की sensor दी गई है ना कि Samsung की sensor जो कि Redmi Note 7 में यूज़ किये है साथ दोस्तों यह भी confirm है कि Redmi Note 7 Pro में आपको Snapdragon 675 की processor देखने को मिलेगी जो कि काव भी powerful है Snapdragon 660 की processor के comparison में जो कि Redmi Note 7 में मौझूद है Anyway दोस्तों Redmi Note 7 Pro की जो भी specification से यह officially confirm कर दिया है लेकिन दोस्तों Redmi की जो upcoming powerful smartphone होने वाली है Redmi X इसके बारे में अभी तक ज़्यादा कुछ information shared ने की गई है लेकिन दोस्तों दोस्तों से कि मैंने कहा कि यह smartphone में आपको powerful Snapdragon 855 की chipset देखने को मिलेगी जो कि officially confirm कर दिया है दोस्तों वीडियो की starting में मैंने कहा कि Redmi focus करती है affordable smartphones पर दोस्तों ऐसे में अगर Redmi X smartphone launch होती है Snapdragon 855 की processor के साथ तो यह confirm है कि जो Redmi X की जो price है वो आपको बहुत ही less और cheapest देखने को मिलेगी other smartphones के comparison में